नमस्कार दोस्तों मैं विनौस सर्मा स्वागत करता हूँ अपनी यूटीब चैनल वाइफाई गूगल ग्यान में जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है कि हम लोगों ने डेली केट कोट में केस किया हुआ हैं CCA के रिगार्डिंग जो CTA वेकेंट हैं और आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से पता होगा तो आप लोगों का मेरे से एक ही question आता है कि उसकी hearing कब होने माली है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम proper आपको उसके बारे में update देने माले हैं वो आप लोग बस हमारे साथ इस वीडियो में add तक बने रहेगा आप लोगों को प कॉंटिन्यू करता हूं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हम लोगों का जो कोट केस चल रहा है के लिए गुरूब डी में जो वैक हैं उस पर जो है चल रहा है और जुनों ने भी गुरूब डी का एक्जाम दिया है जो रेलिवेस एप्रेंटिस पास करता है हैंगे जो भी हमारी ओल्ड वीडियोज हैं अब मैं आपको बता दूँ कोट की जो हम लोगों ने केस किया हुआ है बैकन्ट सीटों पर बचीवी सीटों पर ग्रूब डी में सीसी के लिए तो उसकी जो हेरिंग है वह इसी जो है नेक्ट बीक में 17 से पहले हम लोग की हो जा हो जाएगी बाइक दोस्तों बहुत पॉझ्ट कीजिए हैं हम लोगों के लिए क्योंकि आप लोगों को पता है कि कितनी वैकन्ट सीटे हैं अलग लग जून में रिजल्ट आई रहा है और आप लोग को पता होगए कि जो है कई सा सीटों में कहीं नो सा सीटे खाली है कहीं 500 से सीटे खाली है ऐसे जो है अलग अलग जोन में आते जा रहे हैं और जो सीटें बटा चलते जा रह रहा है तो कि दोस्तों लग बग्Е podem 8-10 j7 रहने वाली हैं और कई न कहीं जो है रेलवेय को इस पर याई लेना होगा और कहें न कहीं वो हम लोग के पछे में ही जो है चीजे आने वाली हैं तो यही था अपडेट दोस्तों कि हम लोग का हेरिंग जो है सत्रा के पहले हेरिंग हो जाएगा और काफी अच्छी चीजे होने वाली हैं हम लोग के कोट केस में आप लोग जो है परेसान मत हुए और कहीं लोगों को मिलने वाला है बाकि दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बाकि आप लोग को यदि कोई सजेशन देना है तो आप बिल्कुल सजेशन आप दे सकते हैं आप हमारे जो है वाइफाइ गूगल ग्यान टेलिग्राम चैनल पे वाइफाइ गूगल ग्या जो है फेस्बूक वाइफाइ गूगल ग्यान का जो फीचल मेरा वर्ट्टिप नंबर है वो भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ पर जो है कमेंट करके मेरे से मैसेज करके आप जो है कुस सजेशन दिया आप देना चाहते हैं तो आप दे कर दो